नमस्कार, मैं manish kumar आप सभी लोगों का हमारे YouTube चैनल पे स्वागत करता हूं। तो आज के इस वीडियो में हम लोग project को ख़त्म करने वाले हैं, जितना भी टाइम लग जाए। और एक चीज़ और जो मैं बताना भूल गया था वो आज के इस वीडियो में हम लोग पहले बात कर लेंगे। तो सीधा चलते हैं Laptop के स्क्रीन पे और वहीं पे देखते हैं कि आज हम क्या-क्या करने वाले हैं, ठीक है। ऑल राइट, तो हम आ गए हैं Laptop के स्क्रीन पे और यहाँ पे देख सकते हो कि एक हमने कॉन्फिग ऐड किया था, driver extra class path add किया हुआ है, ठीक है। तो ये इसलिए किया हुआ है ताकि हम MySQL को Spark के अंदर कनेक्ट कर सके। तो इसके लिए एक कनेक्टर लगती है जो कि यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, ठीक है। एक तो Python वाली थी और एक ये है Spark के अंदर यूज़ करने के लिए, ठीक है। तो इसको करने के लिए हमें क्या करना है कि हमें जाना है MySQL के अंदर और यहाँ पे ये वाले लिंक मैं आप लोग को दे दूंगा। यहाँ पे देखो ऑपरेटिंग सिस्टम सेलेक्ट करने को बोलेगा, तो यहाँ पे आप प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट सेलेक्ट करके और ये यहाँ से एक टार फाइल डाउनलोड कर लेना, ठीक है। तो यहाँ से इस तरीके से डाउनलोड हो जाएगा और यहाँ पे no thanks just start my download, ठीक है। ये डाउनलोड हमारा स्टार्ट हो जाएगा और ये बहुत छोटी फाइल है, तो अगर मैं इसको आपको दिखाऊं तो ये देखिए डाउनलोड हो रहा है, थोड़ा देर में हो जाएगा। ये ऑलरेडी पहले डाउनलोड किया हुआ है, तो यही सेम चीज़ आप लोग को भी डाउनलोड कर लेना है। और इसको देखोगे तो मैंने कहाँ पे रखा हुआ है, आपको ये सेम फाइल को एक्सट्रैक्ट कर लेना है और यहाँ पे आके एक प्रोग्राम फाइल्स, ये देखो MySQL jar यहाँ पे रखा हुआ है और MySQL jar के अंदर ये रखा हुआ है और इसी का लोकेशन यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। Slash C MySQL jar slash और ये अगर मैं आपको दिखाऊं यहाँ पे तो C MySQL jar slash और वो जार का नाम, ठीक है। तो आपको एक्सट्रैक्ट करने के बाद ये यहाँ पे रख लेना है, नहीं तो फिर आपका MySQL connect नहीं हो रहा होगा। तो हो सकता है कि आपको एरर देखने को मिला होगा। अगर आपने रिजॉल्व कर लिया तो अच्छी बात है और नहीं किया तो यहाँ से आप कर सकते हो, ठीक है। ऑल राइट, तो ये हो गया हमारा। अब हम आते हैं अपने मेन मुद्दे पे, जो कि हमने लास्ट वीडियो में यहाँ तक कवर कर लिया था कि हमने सेल्स पार्टीशन डेटा को राइट कर दिया था। अब आज के इस वीडियो में हम क्या करने वाले हैं, यहाँ पे देखो नीचे लिखा हुआ है, इसको अनकमेंट कर देते हैं, ठीक है। अभी तक हमने कैलकुलेट नहीं किया हुआ है कि इंसेंटिव कितना देना है, राइट। अभी तक हमने डेटा को प्रोसेस कर लिया, करेक्ट फाइल इनकरेक्ट फाइल सब कुछ कर लिया, हमने अपने डेटा मार्ट में जो डेटा राइट करनी थी वो भी कर दी, लेकिन अभी हमने खुद की एनालिसिस नहीं परफॉर्म करी है, मतलब कि किसको कितना इंसेंटिव मिला है वो सारी चीज़ें अभी कैलकुलेट नहीं हुई है। प्लस कस्टमर टेबल में हमारा अभी ये कैलकुलेट नहीं हुआ है कि किस कस्टमर ने किस मंथ में कितनी की परचेज करी है, ठीक है। तो ये दो चीज़ें हमें करना है। अब देखो यहाँ पे यहाँ पे वही लिखा है calculation for customer mart, customer mart का जो भी है उसमें क्या करना है, find out the customer total purchase every month, हर एक महीने उसने कितने परचेज किया है। अगर वो कंटिन्यूअस कम परचेज करना शुरू कर दिया है, इसका मतलब कि हमें उसको या तो कूपन वूपन की चीज़ें देनी चाहिए, या मतलब किसी भी तरीके से पता करके उसको लाना चाहिए हमारे प्लेटफॉर्म पे वापस। उसके लिए ये वाली एनालिसिस काम आती है। दूसरी वाली एनालिसिस है कि सेल्स मार्ट में हमें इंसेंटिव देना। तो यहाँ पे find out the total sales done by each sales person every month and give the top performer one percent incentive incentive of that particular sales, मतलब जितना भी सेल्स करवाया है, ठीक है। रेस्ट सेल्स विल नॉट, मतलब बाकी सेल्स पर्सन जो है उनको कुछ नहीं मिलेगा, सिर्फ टॉप परफॉर्मर को वन परसेंट मिलेगा, बाकी को कुछ भी एक्स्ट्रा इंसेंटिव देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। तो यही कैलकुलेट हम करने वाले हैं। तो जैसा कि एज ऑलवेज आपको पता है कि यहाँ पे होवर ओवर करेंगे तो ये देखो हमें ऑप्शन दे देगा इंपोर्ट करने का, तो हम यहाँ से इंपोर्ट कर लेते हैं। अब क्या करते हैं कि अब चलते हैं इसके अंदर, यहाँ पे कंट्रोल प्रेस करके जाएंगे इसके अंदर। तो देखो इसके अंदर पूरी कैलकुलेशन की हुई है और जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें थी इंपोर्ट करने के लिए वो इंपोर्ट किया हुआ है। फिर कैलकुलेशन फॉर कस्टमर मार्ट वही सेम चीज़ लिखा हुआ है और फिर हम राइट कर देंगे डेटा को MySQL टेबल में और वहाँ से फिर जिसको जो डेटा फेच करना है वो फेच कर सकता है, ठीक है। तो यहाँ राइट किसी फाइल में नहीं हो रहा है, यहाँ राइट एक डेटाबेस में हो रहा है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे customer data mart calculation table, मतलब हमने इसको फंक्शन का नाम दिया हुआ था। और यहाँ पे ये क्या लेता है, final customer data mart DF, जो डेटा मार्ट में राइट किया था ना डीएफ, उसी डीएफ का यूज यहाँ पे किया जा रहा है। और उसमें क्या किया जा रहा है, यहाँ पे देखोगे तो विंडो किया गया है, इसको छोड़ देते हैं, अभी विंडो छोड़ देते हैं। यहाँ पे देखो हमने क्या किया, फाइनल कस्टमर डीएफ मिला, इसको विथ कॉलम के साथ एक कॉलम जनरेट किया, सेल्स डेट मंथ, किस महीने का वो सेल्स है, ठीक है। तो यहाँ से हमें पोजीशन वन से लेकर सेवन तक सबस्ट्रिंग करके कर लिया। ये अब सबस्ट्रिंग आपको धीरे धीरे समझ में आ जाएगा, सबस्ट्रिंग क्या होता है कैसे होता है, आप अगर गूगल करोगे तो आपको पता चल जाएगा, ठीक है। उसके बाद एक और कॉलम कर क्रिएट किया गया है, यहाँ पे देखो total sales every month by each customer, ठीक है। और यहाँ पे दिया गया है sum of total cost over window, किस विंडो पे किया गया, तो यहाँ पे देखो विंडो यहाँ पे दिया हुआ है, विंडो डॉट पार्टीशन बाई, ठीक है। यहाँ पे मल्टीपल आप कॉलम्स पास कर सकते हो। अब यहाँ पे एक चीज़ आज ही पूछा हुआ था किसी ने कमेंट सेक्शन में कि अगर सम है तो हम ऑर्डर बाय क्यों नहीं यूज कर सकते, तो ये ऑप्टिमाइजेशन की टेक्निक खुद ने Spark में इंप्लीमेंट करके दे दिया है कि अगर आपको सम करना है तो आप ऑर्डर क्यों करना चाहते हो, ऑर्डर करोगे तो प्रोसेसिंग लगेगी, राइट, और प्रोसेसिंग बेकार में वेस्ट करने से कोई मतलब बनता नहीं है। तो इसलिए इन्होंने बाय डिफ़ॉल्ट अगर आप सम करोगे तो उस समय आप अगर डॉट ऑर्डर बाय दोगे तो आपको एरर देगा कि ऐसे सम नहीं कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे कुछ नहीं सेल्स सॉरी सारे कॉलम्स को सेलेक्ट कर लिए गए हैं और यहाँ पे लास्ट में देखो एक अलियासिंग किया हुआ है। तो इसी तरीके से ट्रांसफॉर्मेशन, छोटे छोटे ट्रांसफॉर्मेशंस मिला के एक बड़ा ट्रांसफॉर्मेशंस बनता है। इसी तरीके से हम ट्रांसफॉर्मेशंस डेली लाइफ में लिखते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखो डिस्टिंक्ट लिखा हुआ है। अब ये डिस्टिंक्ट किस पर्पज से लिखा हुआ है, ज़रूरत तो था, यस ज़रूरत था, क्योंकि डेटा सेम डेटा को, मतलब हम विथ कॉलम कर रहे हैं ना, तो सेम डेटा सेम मंथ को सेम डेटा को मल्टीपल्स बार दिखाएगा। तो ये डॉट डिस्टिंक्ट यूज करने का भी एक पर्पस है, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि अगर डिस्टिंक्ट नहीं यूज करेंगे तो सेम डेटा डुप्लीकेटेड होगा, और जब वो किसी से ज्वाइन होगा जाके तो वहाँ पे डेटा और ज़्यादा डुप्लीकेट जनरेट होगा। आपको ज्वाइन वाले चीज़ों में बताई थी कि अगर लेफ्ट में रिकॉर्ड आईडी वन है और राइट हैंड साइड में टेबल जो हमारा दूसरा डीएफ है उसमें अगर मान लो तीन रिकॉर्ड है तो वो तीन बार रेप्लिकेट हो जाएगा, मतलब थ्री रिकॉर्ड बनेंगे सेम चीज़ सेम इन्फॉर्मेशन के साथ। तो वो हमारी वेस्टेज है मेमोरी की भी और रिसोर्सेज की भी, ठीक है। रिसोर्सेज मतलब रैम रैम <clears throat> और बाकी सारे सीपीयू वगैरह कोर, ठीक है। अब यहाँ पे जब हमने इस डेटा मार्ट को कैलकुलेट कर लिया, तो मतलब डेटा मार्ट नहीं है ये, एक एनालिसिस को कैलकुलेट कर लिया। उसके बाद क्या हम इसको टेबल में राइट करेंगे। यहाँ पे देखो ये डेटा मार्ट में राइट नहीं हो रहा है, ये टेबल में राइट हो रहा है, और टेबल से वहाँ से फिर कोई भी बिजनेस इंटेलिजेंस वगैरह उसके ऊपर पुल करके अपना खुद का एनालिसिस उसके ऊपर परफॉर्म कर सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो एक डेटाबेस राइटर करके क्लास बनाया हुआ है, ठीक है। अब डेटाबेस राइटर आपको पता चलना चाहिए कि कहाँ पे होगा। डेटाबेस राइटर कहाँ पे होना चाहिए, राइटर है तो आ, किस में होगा, राइट वाले फोल्डर के अंदर। तो देखो राइट के अंदर डेटाबेस राइट है, ठीक है। यहाँ पे ये क्या लेता है, यूआरएल एंड प्रॉपर्टीज़ लेता है। आपको यूआरएल और प्रॉपर्टीज़ बताई हुई है। उसके बाद जब ये डेटाबेस राइटर कॉल होता है तो एक डीबी राइटर करके एक ऑब्जेक्ट बन जाता है, मतलब वो उसका इंस्टेंस बन जाता है कि हाँ अब इसको यूज किया जा सकता है, और उसके अंदर जितने भी फंक्शन है उसको कॉल किया जा सकता है। तो राइट डेटा फ्रेम है, और राइट डेटा फ्रेम के अंदर क्या ले रहा है, वो जिसको राइट करना है, और उसके साथ वो उस टेबल की इन्फॉर्मेशन ले रही है जिस टेबल में राइट करना है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम इसके अंदर आए तो यहाँ पे देखो ये राइट कर रहा है, ठीक है। अब यूआरएल और प्रॉपर्टी आपने पहले पास किया हुआ था तो वही सेम यूआरएल प्रॉपर्टी यहाँ पे यूज कर दिया गया। उसके बाद टेबल नेम अभी पास किया ऊपर में, और डेटा फ्रेम <clears throat> डीएफ नेम भी वहाँ से पास किया हुआ था। तो ये D F dot write dot J D B C. अब किसी कोई तो पूछ रहा था कि डीएफ में डेटा फ्रेम को कैसे राइट करते हैं टेबल पे या फाइल में, तो दोनों ही हमने यहाँ पे बता दिया। उसके बाद यहाँ पे देखो डेटा सक्सेसफुली रिटर्न का मैसेज आ जाएगा, या फिर अगर कोई एरर होता है तो एक्सेप्शन हैंडलिंग में एक्सेप्शन हैंडल हो जाएगा, ठीक है। तो हम आते हैं वापस मेन डॉट पी वाई में। तो यही था यहाँ पे कैलकुलेशन कि कस्टमर की हर एक मंथ की सेल्स कितनी हुई है उसके बारे में यहाँ पे बताएगा हमें, ठीक है। और हमने डेटा को शो किया हुआ है कि नहीं कहीं पे, आ, नहीं, ठीक है, डेटा को शो नहीं किया है, तो एक बार डेटा को शो भी कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे हम शो भी लगा दे रहे हैं ताकि हमें पता चले कि हमारा डेटा आ, इसको हम, हाँ, इसको डुप्लीकेट को हटाने के बाद हम यहाँ पे एक डॉट शो लगा देते हैं, ठीक है। और यही टेबल जाके हमारा राइट होगा टेबल के, मतलब सॉरी यही डेटा फ्रेम राइट होगा हमारा टेबल के अंदर जाके, ठीक है। तो इसको अब हम रन कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमने रन कर दिया है अब ये चलने में थोड़ा टाइम लगेगा क्योंकि अब बहुत सारी चीज़ें चल रही है ना बैकग्राउंड में, हमने इतनी सारी चीज़ें कर ली अभी तक project के अंदर, तो वो सारी चीज़ों को चलने में थोड़ा टाइम लगता है, एक से दो मिनट अब तो लग ही जाता है पूरा प्रोसेस चलने में। और वैसे भी अब आपको समझ में आ रहा होगा कि हाँ अगर आपने इतना तक कर लिया है तो आपको भी ऐसा फील आ रहा होगा कि हाँ हमने एक project किया हुआ है, ऐसे कुछ भी हवा में नहीं बोल रहे हैं। अगर हम इंटरव्यू में भी बोल रहे हैं कि हमने एक project किया है तो। देखो यहाँ पे एक प्रिंट स्टेटमेंट लगा हुआ रह गया था इनसाइड डेटा फ्रेम, तो वही दिखा रहा है data successfully written into customer data mart table, और यहाँ पे कैलकुलेशन हुआ है। उसके बाद ये देखो ये वाली चीज़ हम प्रिंट करवाए थे ना, कस्टमर आईडी फुल नेम इसका ये है, और यहाँ पे देखो टोटल सेल्स, इसने मार्च सॉरी अप्रैल 2023 में फोर हंड्रेड रुपीज़ की परचेज करी थी, लेकिन मई में इसने thirty seven hundred, two thousand seven hundred and then अगस्त में नाइनटीन थाउजेंड। तो ये इस तरीके से हर महीने का इसका सेल्स, जो सेल्स की डिटेल्स है वो ट्रैक की जाएगी कि अच्छा पिछले महीने क्या किया था, अगले महीने क्या किया, उससे इस तरीके से डेटा को कैप्चर किया जाता है। सेम चीज़ हम अब करने वाले हैं किसके साथ, अपना जो डेटा था ये इंसेंटिव देने के लिए। तो इंसेंटिव देने के लिए हमें पता करना पड़ेगा कि किस स्टोर में किस सेल्स पर्सन ने कितने की बिलिंग करवाई है, राइट। तो इसके लिए हमें कोड लिखना पड़ेगा। अब ये कोड ना यहाँ पे अगर आप ट्रांसफॉर्मेशंस के अंदर देखोगे तो आपको नहीं दिया गया। अब ये जानबूझ के नहीं दिया गया है ताकि आप एक Spark की भी ट्रांसफॉर्मेशंस लिखो, ठीक है। आ, मैं यहाँ पे बना लेता हूँ एक फाइल, यहाँ पे राइट क्लिक करता हूँ, न्यू Python फाइल। अब मैं तो उधर से कॉपी कर लूँगा दूसरे साइड से जो मैंने बना रखी है ऑलरेडी। ट्रांसफॉर्मेशंस के अंदर जाऊँगा, सेल्स, ठीक है, ये वाला है, इसको रिफैक्टर, इसका नाम कॉपी करना हमको, ठीक है। इसको हम इधर कहाँ गया, न्यू Python फाइल पेस्ट, ठीक है, ऑलरेडी एग्जिस्ट कस्टमर वाला, अरे सेल्स कहाँ एग्जिस्ट करता है, सेल्स एग्जिस्ट करता है क्या? अच्छा ओके ओके ओके, सेल्स वाला यहाँ पे एग्जिस्ट करता है, लेकिन मैंने आई थिंक डिलीट कर दिया हुआ है, तो वो आप हम्म सेल्स वाली चीज़ को डिलीट कर दी गई थी वहाँ पे, तो आपको ये नहीं मिलेगा, बट ये हमारे project में अभी यहाँ पे है, आ, मुझे ध्यान नहीं था ये, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करना है, देखो सेल्स मार्ट कैलकुलेशन है, अब इसके अंदर भी बताता हूँ कि इसमें क्या किया गया है। सेम चीज़ किया गया है, पहले यहाँ पे सेल्स जो हमारा डेटा मार्ट था, डेटा मार्ट में राइट किए थे, उसके बाद हमने यहाँ पे क्या किया, सेल्स मंथ की एक कॉलम बना ली, एक टोटल सेल्स एवरी मंथ की कॉलम बना ली, ठीक है। टोटल सेल्स कितना हुआ है और किस महीने में कितना हुआ है, ठीक है।
उसके बाद यहाँ पे देखोगे तो हमने फिर अगेन वही चीज़ की है, डिस्टिंक्ट लगाई है ताकि डुप्लीकेट रिकॉर्ड हमारे पास ना प्रेजेंट हो, और जो जो कॉलम सेलेक्ट करनी थी वो हमने कॉलम को सेलेक्ट कर लिया है, ठीक है। यहाँ पे कॉन्कैट कर दिया है सेल्स पर्सन का फर्स्ट नेम और लास्ट नेम को। उसके बाद एक मिनट, इस ये सारी जो चीज़ें हैं ना वो आपको दिखनी चाहिए ताकि कहीं अगर आपको कोड एकदम बिल्कुल भी नहीं समझ में आ रहा तो भी आप देख के ये समझ जाओ कि हमने क्या किया हुआ है, ठीक है। तो with column and then order control Z, order by के अंदर कर लेते हैं ताकि नेक्स्ट लाइन में इशू ना करे, ठीक है। और बाकी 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 यहाँ पे, ठीक है, ठीक है। अब ये आ चुका है, ठीक है। तो यहाँ तक आप समझ गए, सेलेक्ट कर लिया, डिस्टिंक्ट सेलेक्ट कर लिया, डिस्टिंक्ट करने के पीछे भी रीज़न आपको बता दिया। और यहाँ पे कहीं पे विंडो भी किया गया था क्या, सम किया गया था। अच्छा देखो ये सम किया गया था टोटल कॉस्ट का ओवर किस विंडो पे, तो store ID, sales person ID और सेल्स मंथ, किस स्टोर के किस सेल्स पर्सन ने किस महीने में कितने की सेल करी है, उसके लिए आपको ये पार्टीशन सही से देना पड़ेगा, वरना आपका डेटा आ जाएगा गलत, ठीक है। इसीलिए डेटा इंजीनियर्स का बहुत ध्यान से काम होता है कि कहीं पे भी कोई डेटा गलत नहीं होना चाहिए, क्योंकि आगे की सारी एनालिसिस गलत हो जाएगी, ठीक है। उसके बाद देखो यहाँ पे एक और रैंक विंडो बनाई गई है, यहाँ पे ऑर्डर भी किया गया है। ये ऑर्डर इसलिए किया गया क्योंकि रैंकिंग बनेगी अब यहाँ पे, ठीक है। तो देखो हमने यहाँ पे एक डेटा फ्रेम में को स्टोर कर लिया, right, final sales team data mart. अब इसी डेटा मार्ट का यूज करके, मतलब इसी डेटा फ्रेम का यूज करके एक विथ कॉलम करके रैंक बनाया गया है। और यहाँ पे विथ कॉलम के अंदर देखो सेलेक्ट किया गया where rank equal to equal to one. अगर जब जिसका रैंक वन होगा उसका इंसेंटिव कितना होगा, टोटल सेल्स जो अभी कॉलम कैलकुलेट हुआ था उसका point one, point zero zero one मतलब वन परसेंट, और उसको अदरवाइज किया गया है लिटरल जीरो, मतलब जिसको अगर कुछ भी नहीं है, मतलब जिसका रैंक वन नहीं है उसको जीरो असाइन कर दो। उसके बाद विथ कॉलम इंसेंटिव बनाया, राउंड ऑफ किया इसको दो, दो डिजिट तक, और उसके बाद एक और क्या है, ये टोटल सेल्स का कॉलम है, बाकी सेलेक्ट कर लिया। और यहाँ पे फिर प्रिंटिंग द डेटा और बाकी सारी चीज़ें वैसे ही डेटाबेस राइटर यूज किया गया है, डेटा फ्रेम राइटर यूज किया गया है कि डेटा फ्रेम को राइट करने के लिए। किस टेबल के अंदर, तो यहाँ पे टेबल का नाम भी आपको दिख जाएगा, ये टेबल का नाम यहाँ पे सेल्स टीम डेटा मार्ट है। अगर ये देखना चाहो तो आप MySQL के अंदर भी देख सकते हो। अगर मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है, और यहाँ पे पेस्ट करता हूँ सेलेक्ट स्टार फ्रॉम, इसके अंदर ऑल्दो पहले से डेटा होगा बट आपके पास नहीं होगा ये टेबल्स। और अगर ये टेबल्स की स्कीमा देखनी है तो स्कीमा हमने आपको कहाँ पे बना के रखा हुआ है, स्कीमा बना के रखा हुआ है इसमें माई स्क्रिप्ट वाली MySQL स्क्रिप्ट में, ठीक है, जो कि आपको रिसोर्सेज के अंदर यहाँ पे SQL स्क्रिप्ट के अंदर दिख जाएगा, ठीक है। तो यहाँ तक अभी तक कोई दिक्कत आपको नहीं होना चाहिए, डिटेल में सारी चीज़ें एक्सप्लेन कर दी हैं, ठीक है। अब ये वाली जो फाइल है ना वो आपको खुद बनानी पड़ेगी, ये फाइल आपको वहाँ पे अवेलेबल नहीं मिलेगी, ठीक है। यहाँ तक यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए, सब कुछ आपको डिटेल में बता दिया गया है, ठीक है। अब इसको हम मेन डॉट पी वाई में यूज करेंगे ना, मेन डॉट पी वाई के अंदर ये फंक्शन कॉल गया ही नहीं, तो फंक्शन कॉल करना है। और जब ये सारी चीज़ें कैलकुलेट हो चुकी है तो अब हमारे पास जो जो फाइल पड़ी हुई है उसको डिलीट भी करना पड़ेगा, राइट, क्योंकि हमने सारा फाइल लोकल पे डाउनलोड किया था, तो लोकल को खाली कर देंगे ताकि अगले टाइम के लिए फिर डेटा आएगा। वैसे तो ओवरराइट हो जाएगा अब, लेकिन हमारा काम क्या है कि डेटा को डिलीट करके पूरा जो मेमोरी हमारा ऑक्यूपाइड था उसको खाली करना है, ठीक है। तो हम आते हैं एक मिनट यहाँ के मेन डॉट पी वाई में, इसके अंदर तो यहाँ पे देखिएगा तो बिल्कुल कुछ भी अलग नहीं किया गया है, यही सेल्स डेटा मार्ट जो आपको बनाना है, इस फाइल को आपको बनाना पड़ेगा, ये फाइल आपको नहीं मिलेगा क्योंकि आप थोड़ा कोड लिखोगे तभी आपको ज़्यादा बेटर समझ में आएगा। तो यहाँ से हमने पूरा कैलकुलेशन कर लिया। उसके बाद अब बार बार प्रोसेस रन नहीं करेंगे, इसमें टाइम लगता है रन होने में। तो अब हम लास्ट स्टेप में आ गए। यहाँ पे देखो लिखा हुआ है move the file on S three into process folder and delete all local file. अब जब हमने डेटा को लोड सॉरी डेटा को सारा प्रोसेस कर लिया है, तो जो प्रोसेस्ड फोल्डर में जो डेटा आया था, सॉरी जो हमारा सेल्स डेटा मार्ट के अंदर आया था, उसको हमको प्रोसेस्ड वाली फोल्डर या डायरेक्टरी में डाल देनी पड़ेगी ताकि इससे पता चलेगा कि इस डेट को ये वाली डेटा को प्रोसेस की जा चुकी है, ठीक है। तो यहाँ से देखो अगेन वही एस थ्री में मूव करने का कुछ और कुछ नहीं है, move S three to S three वाली चीज़ आपको समझाई हुई है। वहाँ पे क्या लेता है, कहाँ से कहाँ पे मूव करना है, तो देखो बकेट नेम पूछ रहा है और उसके बाद सोर्स कहाँ है, डेस्टिनेशन कहाँ है, और क्लाइंट तो आपको लगेगा ही क्योंकि एस थ्री डॉट अपन क्या चलाते थे, एक मिनट, एस थ्री डॉट यहाँ पे होगा कॉपी एंड डिलीट, ठीक है। तो ये अगर आप कॉल अरे कन अगर ये आप इस पर होवर ओवर करके देखोगे तो आपको पता चल जाएगा कि इसके अंदर क्या लिखा हुआ है, ठीक है। उसके बाद मैसेज है कि वही सक्सेसफुली मूव हो चुका है, प्रोसेस हो चुका है, वही किया जा रहा है। इसके बाद देखो अब डिलीट कर रहे हैं, कहाँ पे का डेटा डिलीट कर रहे हैं, deleting sales data from local, local पे जो डेटा आया था उसको डिलीट कर रहे हैं। तो ये डिलीट लोकल फाइल है जो कि अभी ये किसी को रेफरेंस नहीं कर रहा है, तो इस पर जैसे ही होवर ओवर करेंगे कहाँ पे ये होगा, डिलीट के अंदर होगा। तो देखो डिलीट के अंदर है यहाँ पे लोकल फाइल डिलीट, ठीक है, ये फंक्शन बनाया हुआ है। इसके अंदर जाते हैं और डिलीट लोकल फाइल का फंक्शन है। यहाँ पे ये कुछ नहीं लेगा, सिर्फ फाइल पाथ लेगा। फाइल पाथ में क्या करेगा, ये लिस्ट डायरेक्टरी से पूरा जितना भी हमारा फाइल पाथ के अंदर जो भी है वो सबको पाथ में एक फाइल्स टू डिलीट करके लिस्ट में स्टोर कर लेगा और उसको एक एक करके रिमूव करते जाएगा, ठीक है। और बाकी यहाँ पे कुछ भी नहीं है स्पेशल किया गया है। अभी तक आपने अगर कोड किया हुआ है तो ये बिल्कुल बच्चों वाली चीज़ें हो चुकी हैं कि हमें डिलीट करना है ओ एस डॉट डायरेक्टरी को लिस्ट करके, ठीक है। इसी तरीके से आप डिलीट कर रहे हैं सेल्स डेटा एक मिनट, ये सॉरी ये logger dot info copy paste हो गया है, इसको ध्यान नहीं देना है। यहाँ पे देखिए कस्टमर डेटा मार्ट की लोकल फाइल को डिलीट की जा रही है, सेल्स डेटा मार्ट की लोकल फाइल को डिलीट की जा रही है, सेम चीज़ें की जा रही है। और यहाँ पे सेल्स टीम की जो पार्टीशन डेटा राइट किया था, जो कि फोल्डर के अंदर सब फोल्डर के अंदर डेटा राइट हुआ था, उसको भी डिलीट किया जा रहा है, ठीक है। यहाँ तक भी कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। उसके बाद आपको याद होना चाहिए कि आपने स्टार्टिंग में प्रोसेस के ये बोला था कि हमने प्रोसेस को स्टार्ट कर लिया है, राइट। तो एक्टिव स्टेट में था, और जब भी अगर प्रोसेस स्टार्ट हुआ है तो प्रोसेस अगर फुल फुल्ली चल जाता है तो उसका स्टेटस इनएक्टिव करना पड़ेगा, वरना फिर पता चलेगा कि वो स्टेटस एक्टिव में ही रह जाएगा, मतलब कि ये प्रोसेस कभी हुआ ही नहीं फाइल। लेकिन अगर प्रोसेस फोल्डर में दिख गया लोगों को तो लोग आपको प्रोडक्शन में पागल कर देंगे, कहेंगे कि यहाँ तो दिखा रहा है इनएक्टिव, वहाँ दिखा रहा है प्रोसेस के अंदर, तो ऐसे कैसे हो सकता है, राइट। तो इसके लिए हमने यहाँ पे देखो अगेन किया है करेक्ट फाइल। अब सिर्फ हम उसी फाइल को डील कर रहे हैं जो कि करेक्ट फाइल है, तो करेक्ट फाइल को अपडेट चला रहे हैं यहाँ पे। और आपको तो अब डायनेमिकली स्टेटमेंट क्रिएट करने आ ही गया है, क्योंकि डिटेल में ऊपर में बहुत डिटेल में बताई हुई थी ये सारी चीज़ों को, देखो, ठीक है। उसके बाद स्टेटमेंट में सारे स्टेटमेंट को एक साथ अपेंड कर लेते हैं और फिर लूप के अंदर इसको एग्जीक्यूट कर देते हैं। अपना जो Python के अंदर सीक्वल को कनेक्ट करने का मेथड बताया था, MySQL कनेक्शन बनाकर, ठीक है। तो यहाँ पे MySQL कनेक्शन को कॉल किया गया, कनेक्शन बना, कनेक्शन से कर्सर बना और कर्सर से ये बना। एक्चुअली मैं आई थिंक कि ये वाली चीज़ें ना ऊपर में हमने कर रखी है, तो यहाँ लिखने की ज़रूरत नहीं थी, राइट। देखो यहाँ पे कनेक्शन ऑलरेडी नहीं, लेकिन हमने कनेक्शन को क्लोज कर दिया है तो कनेक्शन वापस बनानी पड़ेगी। यस, ये चीज़ गलत हो जाता फिर कनेक्शन तो क्लोज हो चुका था ना, तो कनेक्शन बनाया, उसके बाद यहाँ पे सारी चीज़ें राइट कर दी। और अगर कुछ भी प्रॉब्लम आता है तो लास्ट में हमने लिख दिया है आ, कि यहाँ पे अगर फाइल के अंदर यहाँ पे करेक्ट फाइल नहीं मिलता है, ठीक है, इफ़ करेक्ट फाइल एल्स, अगर कोई करेक्ट फाइल नहीं है तो फिर हम बोल देते हैं कि there is some process, there is some error process in between, या फिर कुछ और भी आप आंसर लिख सकते हो। सिस्टम डॉट एग्जिट, इसके बाद एग्जिट कर जाएगा। और लास्ट में ये लाइन जो है वो इसलिए किया गया है, ये चीज़ ध्यान से सुन लेना, वो इसलिए किया गया है ताकि हमारा अगर स्पार्क सेशन एक बार चल गया तो इसको ये नहीं होना चाहिए, क्लोज नहीं होना चाहिए। उसके लिए प्रेस एंटर टू टर्मिनेट, मतलब जैसे ही आप एंटर करोगे या इनपुट में कुछ भी करोगे तब ये जाके टर्मिनेट होगा और आपका स्पार्क सेशन क्लोज होगा। नहीं तो अगर आपको स्पार्क सेशन अगर बीच में ही क्लोज कर देंगे तो फिर दिक्कत हो जाएगा, क्योंकि बीच में अगर स्पार्क सेशन क्लोज कर देंगे तो हम जो यू आई होता है स्पार्क you आई वो नहीं देख पाएंगे, या फिर लास्ट के प्रोसेस में अगर आपने स्टॉप कर दिया तो आप देख नहीं पाओगे कि आपका जो स्पार्क यूआई है वो कैसा दिखता है। अब कैमरा थोड़ा गर्म होके बंद हो चुका है, लेकिन अब प्रोसेस के हम लास्ट में हैं तो हम इस प्रोसेस को रोकेंगे नहीं, पूरा आज कंप्लीट करके इसको छोड़ेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे जब सब कुछ हो गया तो ये हो गया, इसके बाद हम चलेंगे अब स्पार्क यूआई थोड़ा सा देखेंगे, लेकिन अभी हम इसको एक बार प्रॉपर फुल शुरू से लेके लास्ट तक रन करेंगे। आज आज हमारा फाइनल है कि एकदम सब कुछ रन हो जाना चाहिए। उससे पहले यहाँ पे देखो डिलीटिंग जो ये गलत हो गया है प्रिंट, उसको हम फिक्स करते हैं। डिलीटिंग सेल्स डेटा, यहाँ पे डिलीटिंग ये लिख दे, ये पेस्ट कर देते हैं, ठीक है।
और इसके अंदर सेल्स वाली ये चीज़ कर रहे हैं, ठीक है। ये गलत हो गया है कॉपी पेस्ट, इसलिए और कोई बात नहीं है, ठीक है। लॉगिंग भी प्रॉपर होना चाहिए, ऐसे नहीं फिर बाद में कंफ्यूज हो जाओगे आपकी इतनी बार क्यों डिलीट कर रहा है, राइट। तो इसके लिए हम इसको फिक्स कर दिए हैं, ठीक है। अब इसके बाद कुछ और नहीं बचा है, नीचे सेट हो गया, पाथ वाथ सब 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 कर दिया। अब हम बस इसको रन कर देते हैं। अब आप इस शो को एंजॉय करो, क्योंकि अगर आपने अभी तक ये सारी चीज़ें वीडियो देख ली है और अगर कर ली है तो आपको project में कोई भी इंटरव्यू में कम से कम इस वाले project में तो आपको फंसाएगा भी नहीं। और अगर आप ये कर लेते हो तो आप एक अच्छा इंप्रेशन छोड़ के आओगे इंटरव्यूअर पे, आपके सिलेक्शन की चांसेस बहुत ज़्यादा ही हाई हो जाएगी, क्योंकि हर एक चीज़ आपने किया हुआ है तो आपको पता है कि कौन सी एरर कब और कैसे आती है, ठीक है। तो इंटरव्यू में कभी-कभी हमें क्वेश्चन देखने को मिलता है कि what all challenge you have faced in your project, तो यहाँ पे आप आसानी से बता सकते हो कि ये चैलेंजेस थी, ठीक है। अब चैलेंजेस कभी-कभी बिजनेस वाइज होती है, कभी टेक्निकल वाइज होती है, तो वो आपको उसी हिसाब से आंसर करना है, ठीक है। बाकी अभी अगर जो भी प्रोसेस रन हो रहा है, जो भी चीज़ रन हो रहा है, वो सब कुछ आपको समझ में आ रहा होगा। और यहाँ पे हम चलते हैं और इसके अंदर स्पार्क लोकल होस्ट, ठीक है, local host slash four zero four zero jobs पे अगर हम देखेंगे तो हमें अपना स्पार्क यूआई दिखेगा। ये लोड हो रहा है, I don't know अभी तक बना नहीं है क्या, नहीं हमारा बन तो गया है, डेटा तो रीड राइट हुआ है, देखो आ गया यहाँ पे, ठीक है। तो ये देखो हमारा स्पार्क यूआई। अब देखो स्पार्क यूआई आज तक हमने जितनी भी स्पार्क की चीज़ें पढ़ाई थी, देखो कितने जॉब बन रहे हैं, ठीक है। जॉब बन रहे हैं, हर एक जॉब के अंदर स्टेजेज बन रहे हैं, स्टेजेज के अंदर टास्क बन रहे हैं। अब ये सारी चीज़ें आप लोग को बताई हुई है, अब आप ओपन कर करके एक एक पढ़ सकते हो। ये सब लोड का है, यहाँ पे डॉट सो लगा हुआ है, अगेन यहाँ पे कुछ कुछ लोड कर रहा है, अगेन यहाँ पे डॉट सो की वजह से ये सारी हिट हुई है, ठीक है। तो इस तरीके से ये बता भी रहा है। इसको अगर ओपन करके देखेंगे तो इसके अंदर इसने क्या किया हुआ है वो सारी चीज़ें भी दिखेगी, ठीक है। देखो यहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन दी हुई है कि ये कितना डेटा था, इनपुट साइज कितना था, प्लस इसको रन होने में मिनिमम कितना लगेगा, मैक्सिमम कितना, मैक्सिमम कितना लगा और उसका एवरेज क्या है, सारी चीज़ें यहाँ पे दी हुई है। स्कैन हुआ है यहाँ पे, यहाँ पे कहीं कहीं पे रिकॉर्ड भी दिखाता है कि रिकॉर्ड काउंट कितना है SQL के अंदर। अगर जाके देखते हैं कोई तो आ, सब जगह नहीं दिखाएगा, जहाँ पे डेटा होगा वहाँ पे देखो ये project डॉट एक्सप्लेन देखो, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें अब आप एक एक करके पढ़ोगे ना तब आपको समझ में आना शुरू हो जाएगा कि इसमें क्या चल रहा है, ठीक है। ये मेरे को लग रहा है कि कहीं पे विंडो वगैरह यूज हुआ है उसके लिए दिखा रहा है। आ, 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 देखो रैंक निकाला है, ठीक है, पॉइंट वन परसेंट कैलकुलेट किया है। जो भी चीज़ हम कर रहे हैं ना वो सबको देख रहे हो, यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप बनाया हुआ है। तो अगर आपसे कोई डॉट एक्सप्लेन भी पूछेगा तो आप पूरा एक्सप्लेन कर दोगे उसको। और डॉट एक्सप्लेन में तो हमने बहुत छोटी चीज़ दिखाई थी, लेकिन जब जब देख रहे हो ना प्रोडक्शन में रन होती है तो हालत ख़राब हो जाती है इसको डिबग करने में। ये देखो तीन जगह से स्कैन होके तीन पैरेलल हमारी आ, क्या बोल सकते हैं इसको, पार्टीशंस है, वो एक जगह पे आ रही है, यूनियन हो रही है, मतलब तीन हमारा डेटा फ्रेम हो सकता है, तीन हमारा पार्टीशंस हो सकता है, कुछ भी हो रहा है, यहाँ पे आके यूनियन हो रहा है और यूनियन होने के बाद यहाँ पे एक्सचेंज हो रहा है, एक्सचेंज होके आगे हो सकता है कि और भी कुछ हो रहा होगा, ठीक है। इसको भी डिटेल में अगर यहाँ पे पढ़ोगे तो सबके डेटा का साइज़ दिया हुआ है। अब ये डेटा साइज़ तो हमने छोटा लेके इसलिए रन किया है क्योंकि कम समय में रन हो जाए, वरना अगर मैं इसको ऐसे एक जी बी दो जी बी के फाइल पे कर दूँ तो ये बहुत ज़्यादा ही टाइम लेगा। देखो अब यहाँ पे डिलीटिंग के अंदर सबको डिलीट कर रहा है, तो देखो deleted this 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 सबको डिलीट कर दिया, ऊपर में भी डिलीट कर दिया, ठीक है। इस तरीके से सब कुछ डिलीट हो गया, हमारा पूरा क्लीनअप हो गया। अपडेट स्टेटमेंट भी चल चुका है। अब अपडेट स्टेटमेंट के अंदर देखो क्या चला है, ठीक है, मैं आपको दिखाता हूँ। Update this product staging table, जहाँ पे कि सेट स्टेटस को इनएक्टिव किया है, आज का डेट भी सेट करके दिया है कि दो बज के इकतीस मिनट पे आपका प्रोसेस जो है वो अपडेट हुआ है। Extra column dot C S V को अपडेट किया है। देखो और कौन सी फाइल को अपडेट किया है इसने, इसी तरीके से my data dot C S V को भी अपडेट किया है। तो अगर मैं अब इस टेबल के अंदर जो हमारा ये टेबल है इसको कॉपी कर लेते हैं, ठीक है, कंट्रोल सी, और यहाँ पे हम लिखते हैं सेलेक्ट स्टार फ्रॉम जो भी हमने कॉपी किया था वो, ठीक है, और यहाँ पर लिख देते हैं order by updated date, updated date अभी किए थे, अपडेटेड डेट और डिसेंडिंग, तो ये दो फाइल हमें सबसे ऊपर में दिखेगा। ये एक मिनट लिमिट लगा देता हूँ इसको, लिमिट फाइव कर देता हूँ, बहुत ज़्यादा डेटा आ जा रहा है, ठीक है, लिमिट फाइव, ठीक है, बस पाँच रिकॉर्ड। तो ये देखो अभी जो डेटा हमारा, एक मिनट, माई डेटा के नाम से क्यों दोनों राइट हुआ है, ऑर्डर बाय अपडेटेड डेट, ठीक है, और डिसेंडिंग तीन सितंबर को रन हुआ है, एक्टिव स्टेटस इसका इनएक्टिव है, टू थर्टी वन को इसने अपडेट करा है, ठीक है। आ, एक मिनट, इसमें क्या करते हैं ना कि इसी को थोड़ा सा और अपडेट करते हैं क्वेरी को, क्योंकि दोनों नए माने चाहिए। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं कि सेलेक्ट डिस्टिंक्ट, ठीक है, डिस्टिंक्ट फाइल नेम, ठीक है, file name comma updated date, ठीक है। अब देखो यहाँ पे इसने दो जो हमने डेटा को अभी प्रोसेस किया तो तीन सितंबर को दो बज के इकतीस मिनट अंठावन सेकंड पे ये दो डेटा को स्टेटस इनएक्टिव मिला है। अगर स्टेटस कॉलम भी प्रिंट करवा दूँ तो स्टेटस कॉलम भी आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा पूरा फाइनल प्रोसेस कंप्लीट हुआ और ये देखो स्टेटस इनएक्टिव है, मतलब ये प्रोसेस चला है, ये प्रोसेस फेल हुआ है कभी बीच में, इसकी वजह से ये प्रोसेस इसका हमेशा के लिए एक्टिव में रह गया। ऑल राइट, तो अगर अभी तक आप इस वीडियो में बने हुए हो तो I would say कि कॉन्ग्रेचुलेसन्स, आपने एक पूरा project कंप्लीट कर लिया है। अगर कर लिया है तो, और अगर नहीं किया है तो आपको ये कॉन्ग्रेचुलेसन्स तब मिलेगा जब आप इस पूरा project को अपने से खुद से कर लोगे। कहीं पे भी कोई एरर आएगा, डिस्कॉर्ड सर्वर पे का लिंक आप लोग को जल्दी ही मिल जाएगा, वहाँ से आप लोग जाके कम्युनिटी को ज्वाइन करके वहाँ पे आप अपने क्वेश्चंस को पूछ सकते हो, ठीक है। तो अगेन बोलना चाहेंगे कॉन्ग्रेचुलेसन्स, अगर आपने इतना कर लिया है, इतनी सारी चीज़ें देख ली है, तो आपको अब इंटरव्यू में आपको भी पता चल जाएगा कि अब इंटरव्यू में कोई हमें जल्दी आसानी से तो नहीं फंसा सकता, मतलब छोटे मोटे क्वेश्चंस पे तो मैं अब नहीं फंसने वाला हूँ, ठीक है। तो आशा करते हैं कि ये Playlist आप लोगों के लाइफ में कुछ ना कुछ तो वैल्यू को ऐड कर ही रहा होगा। तो चलिए अब इसी तरीके से और भी वीडियोज़ लाते रहेंगे अलग-अलग टॉपिक पे, और अभी के लिए हम project इतना ही रखेंगे, इसके आगे की चीज़ों को हम बाद में डिस्कस करेंगे, टाइम की कांस्टेंट है। तो चलिए अब मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।